नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि यह क्लास दोस्तों vvi class-4 है। इसके पहले ऑलरेडी मैं तीन क्लास करा दिया हूं। काफ़ी दोस्तों ने उन तीनों क्लास को देखा है और कमेंट किए कि सर इसका अगला क्लास लगा लाइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। तो दोस्तों आपके लिए सच में यह इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस क्लास में मैं आ की मात्रा वाले, हाँ दोस्तों आ की मात्रा से बनने वाले लगभग 500 से ऊपर शब्दों को मैं आपको पढ़ना और लिखना दोनों सिखाने वाला हूँ। शब्द तो मैं आपको पढ़ना सिखाऊंगा ही, साथ में उसको दोस्तों मैं वाक्य भी, कैसे शब्दों को जोड़ जोड़ कर और वाक्य बनाया जाता है, वाक्य को भी मैं बहुत ही बिल्कुल आसान तरीके से आपको पढ़ना और लिखना सिखाने वाला हूँ, वो भी दो अक्षरों से बनने वाला। दोस्तों जो मैं यह क्लास स्टार्ट किया हूँ, जो मैं यह सीरीज स्टार्ट किया हूँ, इसमें मात्र 15 से 16 क्लासेज होंगे और उतना ही से आप बहुत अच्छे से hindi Padhna Likhna और बोलना बहुत जल्दी से जल्दी सीख जाएंगे, क्योंकि ये दोस्तों बहुत ही vvi है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है। तो आइए दोस्तों बिना देरी किए हुए इस क्लास को हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि ये जो हम लोग आ की मात्रा बार बार जो हम लोग पढ़ते हैं, आखिर ये क्या होता है और इससे बनने वाले कौन-कौन से शब्द होते हैं, फिर उन शब्दों को जोड़ जोड़ कर कैसे वाक्य बनता है। इस क्लास को देखने के बाद आपको आ की मात्रा से रिलेटेड जितने भी समस्याएं हैं पढ़ने और लिखने दोनों के लिए वो कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो मात्रा आप पढ़ते हैं, मात्रा जैसे कि मात्रा मैं दोस्तों आपको बताया था कि ये अ आ इस प्रकार से करके मैं पूरे आगे तक मात्रा बताया था, जिसमें अ का मात्रा खाली था उस पर भी मैं स्पेशल वीडियो बनाया हूँ। और आ की मात्रा में केवल आकार होता है, छोटी की मात्रा में ऐसे होता है, और बड़ी की मात्रा छोटा की मात्रा इसके आगे है, मैं सब पे वीडियो बनाऊंगा। तो हम लोग आज की इस क्लास में इसको पढ़ने वाले हैं स्पेशल तरीके से। देखिए इसका उच्चारण करके आप देखिए, जब इसका उच्चारण प्रोनाउंसिएशन करेंगे ना तो पूरा मुंह खुलेगा इसमें, कैसे आ, देखिए आ। तो मैं आपको इसमें मात्रा में बताया था कि एक एक का पेयर होता है, एक छोटा होता है और एक बड़ा होता है। तो अ क्या हो गया, छोटा हो गया, आ क्या हो गया, बड़ा हो गया। आप अ बोलकर देखिए, अ सिंपल तरीके से बोल रहे हैं, आ तो क्या है, बड़ा है, बड़ा इसमें जोर लग रहा है। उसी तरीके से छोटी ई का होता है ई, और बड़ी में क्या होता है ई। तो उस पर भी मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा, इसलिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा ताकि वो वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे और जल्दी से जल्दी आप उसको सीख पाएंगे, ठीक है।
तो देखिए जिस भी अक्षर में, जैसे क से लेकर क से लेकर ज्ञ तक हम लोग जो व्यंजन वर्ण लिखते हैं, जिस भी अक्षर में ये आ की मात्रा लगेगा उसका उच्चारण आ के रूप में, जैसे मान लीजिए क में लगा ऐसे तो का, च में आ की मात्रा लगेगा तो चा, ठीक है, ट में आ की मात्रा लगेगा तो ट, यही प्रोसेस ज्ञ तक जाएगा। तो इनसे मिलकर शब्द कैसे बनता है, जैसे मान लीजिए कि र, र में आ की मात्रा लगा तो रा और म, ऐसे मिलकर क्या बना, राम। राम एक शब्द बन गया। यदि बिल्कुल शुरुआत से जीरो लेवल से आप पढ़ना शुरुआत किए हैं ना दोस्तों, तो समझिए कि इससे बेसिक कुछ हो ही नहीं सकता है। जितने तरीका से मैं इसको बता रहा हूँ इससे बेसिक कुछ भी नहीं हो सकता है। जैसे राम हो गया, यदि आपको लिखना है अरे काका, कैसे लिखना है काका, देखिए क में आ की मात्रा, फिर क में आ की मात्रा, तो इस प्रकार के बहुत सारे आपको शब्द मिलते हैं सेम अक्षर वाले, काका, चाचा, दादा, नाना, बाबा। तो वो सब आसान शब्द होता है जो कि छोटा बच्चा जो अभी से पढ़ना स्टार्ट करता है उसको भी ये सब चीज़ सिखाया जाता है, क्योंकि एक ही अक्षर दो बार रिपीट हुआ रहता है दो अक्षर में, ठीक ना। तो ये सब भी शब्द आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि इसको कैसे फ्लुएंटली पढ़ पाएंगे, देखते ही कैसे पढ़ पाएंगे। तो जैसे ही आप मान लीजिए कोई शब्द यहाँ पे मैं लिखा हूँ ऐसे, ठीक है, तो जैसे ही आप देखेंगे ये आकार दिख जाएगा। जैसे ही ये आकार दिखेगा इसका मतलब क्या है, उसमें आ यानी उसका उच्चारण आ के रूप में होगा। जैसे मा ना, माना, ठीक है, तो देखते ही आप आसानी से पढ़ देंगे, ठीक है। तो ये हुआ शब्द, जिसमें मैं आज की इस क्लास में बहुत सारे शब्दों को मैं आपको पढ़ाऊंगा आपके साथ, और फिर बीच-बीच में लिखना भी सिखाऊंगा। उसके बाद दोस्तों इस शब्दों को जोड़ जोड़ कर कैसे वाक्य बनेगा, जैसे वाक्य के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए वाक्य मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, जैसे मान लीजिए कि एक शब्द हो गया राजा, राजा, ठीक है। दूसरा शब्द यहाँ पे हो गया बाजा, बाजा, ठीक है। और उसके बाद एक शब्द हो गया ला या, ऐसे। तो देखिए ये तीन शब्द मिलकर क्या बने, एक वाक्य बन गया, राजा बाजा लाया। इस तरीके से क्या हुआ, एक वाक्य बन गया। तो इतना बड़ा वाक्य को पढ़ने के लिए आपको पहले शब्दों को पढ़ना होगा, फिर उस उन शब्दों को जोड़ जोड़कर वाक्य को पढ़ना होगा। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डर पे बहुत सारे शब्दों को मैं आपको पढ़ना सिखाऊंगा, फिर बीच-बीच में मैं लिखना सिखाऊंगा और उन शब्दों को जोड़ जोड़कर बहुत सारे वाक्य को भी मैं पढ़ना सिखाऊंगा। तो दोस्तों पूरे लास्ट तक वीडियो को देखिएगा ताकि आपका प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो जाए और आप बहुत जल्दी से जल्दी hindi पढ़ना लिखना और बोलना सीख सकेंगे। तो आइए दोस्तों अब हम लोग स्टार्ट करते हैं स्क्रीन रिकॉर्डर पे। अब दोस्तों यहाँ से हम लोग शब्दों को पढ़कर प्रैक्टिस करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे शब्द होते हैं जिसमें आ की मात्रा लगा हुआ रहता है, उसको कैसे पढ़ा जाता है और कैसे लिखा जाता है। देखिए दोस्तों यहाँ से पढ़ेंगे, र में आ की मात्रा रा म राम, र में आ की मात्रा रा ज राज, प में आ की मात्रा पा ल पाल, घ में आ की मात्रा घा ट घाट, ह में आ की मात्रा हा र हार, च में आ की मात्रा चा, र में आ की मात्रा रा चारा, च में आ की मात्रा चा ह चाह, छ में आ की मात्रा छा छ छाछ। एक तो आप आ की मात्रा बोलकर पढ़ सकते हैं, दूसरा इसको आकार भी बोलकर पढ़ सकते हैं। जैसे ल आकार ला ख लाख, थ आकार था ल थाल, ड आकार डा क डाक, घ आकार घा ट आकार टा घाटा, ख आकार खा न खान, स आकार सा त सात, द आकार दा ल दाल, स आकार सा ल साल, म आकार मा ल माल, न आकार ना ट आकार टा नाटा। दोस्तों इसको लिखेंगे कैसे, लिखते समय कैसे हम लोग ध्यान में रखेंगे। देखिए जैसे मैं आकार बोलकर पढ़ा हूँ, जैसे आपको मान लीजिए लिखना है बाजा, क्या लिखना है बाजा, या मान लीजिए आपको लिखना है डाक, क्या लिखना है डाक, तो ड आकार डा आकार, आकार मतलब एक ऐसे खड़ी लाइन, आपके दिमाग में तुरंत आएगा आकार मीन्स खड़ी लाइन, तो ड में क्या देना है खड़ी लाइन देना है, आ की मात्रा डा क डाक, ठीक है। अगर लिखना है जाल, क्या लिखना है जाल, तो ज आकार यानी ज में आ की मात्रा और ल जाल, ठीक है। अगर लिखना है दाम, क्या लिखना है दाम, तो द में आ की मात्रा दा म ऐसे दाम, ठीक है। अगर लिखना है खाल, क्या लिखना है खाल, तो ख में आ की मात्रा ऐसे खा ल ऐसे खाल। तो इस तरीके से दोस्तों आप आ की मात्रा वाले बहुत सारे शब्दों को बिल्कुल आसान तरीके से आप पढ़ पाएंगे और लिख पाएंगे। तो देखिए प्रैक्टिस करना बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो आप अपना कीमती समय का थोड़ा सा यहाँ पे यूज कीजिए और बहुत सारे शब्द को मैं यहाँ पे लिखा हूँ, आप मेरे साथ में प्रैक्टिस कीजिए, फिर आगे मैं आपको पढ़ना भी सिखाऊंगा, लिखना भी सिखाऊंगा और वाक्य भी पढ़ना मैं सिखाऊंगा, ठीक है। चलिए यहाँ से पढ़ते हैं और डायरेक्ट भी पढ़कर देखते हैं हम लोग। छाता छाता, खाता खाता, पा पा पापा, ला त लात, बा त बात, घा त घात, धा न धान, ना ग नाग, ला ख लाख, पा ठ पाठ, जा न जान, दा द दाद, खा ल खाल, ला त लात, भा त भात, शा न शान, मा त मात, ला र लार, चा ल चाल, ता ल ताल, दा म दाम, ना व नाव, ना क नाक, बा य बाय। अब इतना सब जो हम लोग पढ़े इसमें से हम लोग लिखना सीखते हैं। जैसे मान लीजिए लिखना है शान, तो डायरेक्ट जैसे शाह का प्रोनाउंसिएशन होगा तो आपके दिमाग में आ जाएगा कि श पे ऐसे आकार होगा, ठीक है, और न शान। जैसे मान लीजिए लिखना है पापा, तो कैसे प पे आकार, ऐसे पा, फिर प में आ की मात्रा ऐसे पा, पापा, ठीक है। अगर लिखना है ताल, क्या लिखना है ताल, तो त में आ की मात्रा ऐसे ता ल ताल। तो इस तरीके से आप लिख लिख कर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपको इस वीडियो के कमेंट में भी लिख कर, यदि आपके पास साधन नहीं है कि लिख लिख कर प्रैक्टिस करें, ऐसे ही आप वीडियो देख रहे हैं तो आप इस कमेंट में लिख लिख कर प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर हो सके तो पेन और कॉपी लेकर बैठिए और प्रैक्टिस कीजिए, बहुत अच्छे से आप जल्दी सीख पाएंगे, ठीक ना। क्योंकि पढ़ने के साथ दोस्तों लिखना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक ना। पढ़ने के साथ साथ लिखना भी बहुत ज़रूरी है। पढ़ा हुआ चीज़ यदि आप लिख लेते हैं तो समझिए कि वो हंड्रेड परसेंट आपका हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। का न कान, बा ट बाट, फा ग फाग, वा न वान, स जा सजा, भा ड़ भाड़, का न कान, रा ख राख, स मा समा, धा न धान, र मा रमा, पा क पाक, दा ग दाग, भा ल भाल, ह वा हवा, स ड़ा सड़ा, क मा कमा, म जा मजा। उसके बाद देखिए मजा के बाद यहाँ से सा ठ साठ, ग ला गला, डा क डाक, मा प माप, ता र तार, र जा रजा, रा ग राग, ठा न ठान, चा व चाव, घा व घाव, मा मा मामा, हा फ हाफ, चा चा चाचा, का का काका, दा ना दाना, गा ना गाना, टा टा टाटा, सा त सात। और भी शब्द है दोस्तों, मैं स्टार्टिंग में ही बताया बहुत सारा शब्द है। प्रैक्टिस कराने के लिए मैं इतना सारा शब्द आपको लिखा हूँ ताकि आपका प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग और शब्दों को। छाता छाता, माथा माथा, काटा काटा, पा या पाया, ला या लाया, ल ता लता, आ ना आना, जा ना जाना, भा ला भला। इतना पढ़ने के बाद हम लोग लिखना भी सीखते हैं। चलिए यहाँ देखते हैं पहले। खाता खाता, दा दा दादा, गा ज गाज, ना ना नाना, गा रा गारा, ला ला लाला, वा दा वादा, ता ला ताला, आ ना आना, बा जा बाजा, ना टा नाटा, का या काया, ला ला लाला, का ढ़ा काढ़ा, का बा काबा। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिखने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए लिखना है भाला, तो कैसे लिखेंगे भा। देखिए दोनों अक्षरों में आ की मात्रा लगा है, ठीक ना। जितना मैं यहाँ पे शब्द पढ़ाया हूँ सभी में क्या दोनों में आ की मात्रा लगा है। जैसे लिखना है भाला तो भा ला भाला। अगर लिखना है ला ला तो कैसे लिखेंगे, ला में आ की मात्रा से ला ला लाला। ऐसे यहाँ पे इस वीडियो को आप देख रहे होंगे तो आपको लग रहा है बहुत आसान है, लेकिन फिर बाद में आपको दिक्कत होने लगती है, इसलिए प्रैक्टिस कर लीजिए, बहुत ज़रूरत पड़ेगा आपको आगे बड़े-बड़े शब्दों को पढ़ने में। तो बहुत बेसिक चीज़ है दोस्तों, इसको ज़रूर पढ़ा कीजिए। देखिए पाया यहाँ पे जो लिखा है तो जैसे कि पा या ऐसे पाया, ठीक है। तो आप बोलेंगे कि सर यहाँ पे तो दिख रहा है, देख कर बता दे रहे हैं, लेकिन ऐसे कोई बोलेगा तो कैसे लिखेंगे। जैसे मान लीजिए आपको कोई भी बोलता है, जैसे दूसरा शब्द ही मैं बता रहा हूँ, जैसे मान लीजिए लिखा है छाला, तो आपके दिमाग में आएगा छा, यानी छ में आ की मात्रा से छा और ल में ऐसे आ की मात्रा ला, छाला, आप आसानी से उसको लिख पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग और भी शब्द को पढ़कर। गा मा गामा, पा ला पाला, ता ला ताला, जा वा जावा, फा ना फाना, र मा रमा, रा जा राजा, सा दा सादा, ला खा लाखा, गा फा गाफा, का ना काना, स बा सबा, ना ला नाला, ब ला बला, च ला चला, ब ना बना, ला ला लाला, न शा नशा, ठीक है। शा ख शाख, पा त्र पात्र, दा ग दाग, ठा ट ठाट, टा प टाप, छा र छार। ये छ दोस्तों संयुक्त छ है जो यरला में हम लोग पढ़ते हैं, ऐसे होता है। और ये छ ये वाला छाता वाला छ, ठीक ना। तो ये छ, इस छ में और इस छ में अंतर होता है, जो कि मैं पिछले क्लास में बताया हूँ इसका। मा या माया, ला या लाया, छा या छाया, भा या भाया, सा या साया, स भा सभा। तो दोस्तों हम लोग बहुत सारे शब्दों को पढ़ लिए। अब यहाँ पे हम लोग वाक्य को पढ़ेंगे, ठीक ना। बहुत सारा वाक्य है, वाक्य कैसे पढ़ते हैं हम लोग देखिए। राजा राजा, बाजा बाजा, लाया लाया, राजा बाजा लाया, काम काम पर पर जा, काम पर जा, नाम नाम कमा कमा, नाम कमा। और इस प्रकार के आपको कोई शब्द लिखने के लिए बोलता है तो कैसे लिखेंगे, ठीक है। जैसे नाम कमा तो आप तुरंत लिखेंगे नाम, एक एक शब्द पे पहले फोकस करेंगे, पूरे सेंटेंस पे फोकस नहीं करना है, शब्द पे फोकस करना है। पहले वाक्य को सुन लेना है, शब्द पे फोकस करना है। जैसे नाम लिख दिए, अब लिखना है कमा कमा, तब जाकर सही लिख पाएंगे। नाम कमा, तो ये जो छोटा छोटा वाक्य था, यहाँ पे बड़ा बड़ा वाक्य भी मैं आपको पढ़ना लिखना सिखाऊंगा, आगे देखते चलिए। आम आम खा, आम खा, बादल बादल आया आया, बादल आया, माता माता का आदर आदर कर कर, माता का आदर कर। जहाज जहाज पर पर चढ़ चढ़, जहाज पर चढ़। पापा पापा का कहना कहना मान मान, पापा का कहना मान। घर घर पर पर जा, घर पर जा। मटका मटका भर भर ला, मटका भर ला। बाजा बाजा बजा बजा, बाजा बजा। ठीक है, चलिए और भी शब्द है यहाँ पे देखते चलिए। राधा राधा आटा आटा मत मत ला, राधा आटा मत ला। आज आज दाल दाल भात भात चख चख, आज दाल भात चख। राम राम घर घर जा रहा रहा है, राम घर जा रहा है। राजा राजा ताजा ताजा खाना खाना खाया खाया, राजा ताजा खाना खाया। धान धान का फल फल पका पका कर लाया लाया, धान का फल पका कर लाया। बाबा बाबा का दवा दवा मत मत चला चला, बाबा का दवा मत चला। तो इस तरीके से दोस्तों आप आ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ेंगे। अब लिखने की बारी आई, थोड़ी सी एक एकाध वाक्य को हम लोग लिख कर देखते हैं। जैसे मान लीजिए इतना बड़ा ये वाक्य है, इसको कैसे हम लोग लिख पाएंगे शुद्ध रूप से। जैसे धान का फल पका कर लाया, तो आपको मैं क्या बताऊं कि एक एक शब्द पे फोकस करना है। जैसे धान पहले लिख लेंगे, धान, उसके बाद क्या है का फल, तो फ इसमें मात्रा नहीं है तो bina matra वाले दोस्तों मैं पिछले क्लास में पढ़ा दिया हूँ। तो धान का फल पका, यानी प क में आ की मात्रा रहेगा, ऐसे पका कर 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 ला या, ऐसे लाया, धान का फल पका कर लाया। इस तरीके से आप आसानी से दोस्तों एक एक वाक्य को लिख सकते हैं। ये पहली सीढ़ी है दोस्तों। इसी तरीके से आगे छोटी की मात्रा बड़ी की मात्रा कर कर के आप आसानी से प्रैक्टिस करके बहुत अच्छे से जल्दी से जल्दी आप Hindi Padhna लिखना और बोलना सीख पाएंगे। तो दोस्तों आज के क्लास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। चैनल पे यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड होगा तुरंत आपके पास पहुंच जाएगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है और वीडियो अच्छा लगा हो और लाइक जरूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों आज क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।